1932 को लेकर आप लोग ये थे, 32 को लेकर आप क्या सोचते हैं?
पूर्व में भी 1932 ईस्वी का खतियान के बारे में ये मांग होते रही है, पर उसको न्यायालय में ले जा करके न्यायालय के द्वारा खारिज करवाने का काम किया गया। पुनः उसको झारखंड सरकार ने युवा मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का नेतृत्व में फिर से 1932 ईस्वी का खतियान को झारखंड में लागू करने के लिए इसको हाउस से सर्वसम्मति से पारित करके महामहिम राज्यपाल के पास में भेजा गया। अब महामहिम राज्यपाल को निश्चित रूप से विचार करना चाहिए, यहाँ के लोगों का जनभावना को समझते हुए इस पर उनको स्वीकृति देनी चाहिए। सरकार ने कोशिश किया है विधि सम्मत इसको अब विचार करते हुए फिर से दोबारा हाउस में लाएंगे और हाउस से ही पास करके एक नियम बना करके झारखंड में 1932 ईस्वी का खतियान को लागू करने का हम लोग कोशिश करेंगे।
मेरा सवाल 1932 को लेकर आप लोग ये थे, 32 को लेकर आप क्या सोचते हैं? स्थानीय कि भाई यहाँ का नीति बने उस मुद्दे पर।
क्योंकि ये राज्य जैसे ही अलग हुआ उस समय से ही झारखंड के आदिवासी, मूलवासी, दलित, पिछड़ा, अल्पसंख्यक जितने भी हम सभी झारखंड राज्य में निवास कर रहे हैं, वैसे सभी लोगों का एक चिंता थी कि बिहार से अलग हुआ है तो अपना राज्य का एक नीति बननी चाहिए। तो नीतिगत नीति के तहत 1932 खतियान का डिमांड होते चली। पूर्व में भी 1932 ईस्वी का खतियान के बारे में ये मांग होते रही है, पर उस समय तक किसी कारण से 1932 ईस्वी का खतियान को सरकार ने लागू नहीं कर पाया। कोशिश सरकार ने किया था, पर उसको न्यायालय में ले जा करके न्यायालय के द्वारा खारिज करवाने का काम किया गया। पुनः उसको झारखंड सरकार ने युवा मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का नेतृत्व में फिर से 1932 ईस्वी का खतियान को झारखंड में लागू करने के लिए सरकार के स्तर से इसको काफ़ी प्रयास किया गया। चूँकि इसको पहला मंत्रिमंडल में रख करके झारखंड मंत्रालय से इसको पास किया गया, फिर विधानसभा में हाउस में रख करके इसको हाउस से सर्वसम्मति से पारित करके महामहिम राज्यपाल के पास में भेजा गया।
विधानसभा में।
अब महामहिम राज्यपाल को निश्चित रूप से विचार करना चाहिए, यहाँ के लोगों का जनभावना को समझते हुए इस पर उनको स्वीकृति देनी चाहिए। अब उन्होंने इस बिल को वापस किया है तो सरकार ने फिर से संज्ञान में लिया है। हम लोग ऐसे अभी कोशिश कर रहे हैं, सरकार का भी ऐसे कोशिश हो रही है, सरकार ने कोशिश किया है विधि सम्मत इसको अब विचार करते हुए फिर से दोबारा हाउस में लाएंगे और हाउस से ही पास करके एक नियम बना करके झारखंड में 1932 ईस्वी का खतियान को लागू करने का हम लोग कोशिश करेंगे।
तकनीकी तौर पर दिक्कत यह है कि जिससे लोग कहते हैं, आप भी कोल्हान से हैं, कहते हैं कि लोग कि भाई कोल्हान में तो 32 है नहीं, उन्नीस में सर्वे हुआ है क्या, इसलिए कि आप लोग यहाँ के हैं तो उन्नीस है या बत्तीस है? लास्ट।
नहीं अलग अलग जगह पर है, चूँकि लास्ट सर्वे सेटलमेंट उन्नीस सौ चौंसठ ही है तो सरकार का तो मानना ही है।
हाँ। कि जो लास्ट सर्वे सेटलमेंट उसी के आधार पर है।
हाँ, चूँकि सरकार 1932 ईस्वी को खतियान जो आधार मान रही है, 1932 के बाद में जहाँ जहाँ भी सर्वे हुई है उनको भी शामिल किया जाएगा। और बत्तीस के बाद में जिनका खतियान नहीं है, ग्राम सभा उस पर निर्णय लेगी। ग्राम सभा निर्णय लेकर के बत्तीस का जो भी मापदंड रहेगा राज्य सरकार के द्वारा, उस बत्तीस का मापदंड के तहत उनको भी सारे सुविधा और लाभ राज्य में दिया जाएगा। ये तो सरकार के विवेक में है, उसका विचार में है।
चलिए एक सवाल लास्ट आपसे हम ये पूछेंगे, पचहत्तर परसेंट स्थानीय लोगों को रोजगार देने की बात चली, आपका जो क्षेत्र है बहुत सारा इंडस्ट्रियल भी है, कैसे सुनिश्चित करेंगे इन कंपनियों में कि आपके पचहत्तर परसेंट स्थानीय युवाओं को नौकरी मिले? क्या इसके लिए कंपनियों के साथ या कोई बैठक ऐसी चल
चूँकि राज्य गठन होने के 22 वर्षों बाद ये झारखंड में पहला सरकार हेमंत सोरेन के नेतृत्व में ये निर्णय लिया है, जो चालीस हज़ार से नीचे की नौकरी जो होगी प्राइवेट सेक्टर में स्थानीय स्तर पर 75 परसेंट यहाँ के लोगों को लेना है। क्योंकि सरकार ने सभी औद्योगिक की जहाँ जहाँ उद्योग लगी है, औद्योगिक क्षेत्र के जिला के उपायुक्त को सरकार के द्वारा निर्देशित किया गया है, जो सरकार स्थानीय स्तर पर पचहत्तर परसेंट बेरोजगार युवक युवतियों को जो चालीस हज़ार से नीचे की नौकरी में रोज़गार देने का जो नियम पास किया है, उस नियम को शत प्रतिशत सरकार पालन कर, कंपनी पालन कर रही है कि नहीं कर रही है, ये जिला समिति अपना निगरानी कर रही है। जिला के उपायुक्त ने बीच बीच में हमेशा जितने भी उद्योग लगी है, वैसे उद्योग घरानों के जो मालिक हैं उन लोगों के साथ में उनका वार्ता लगातार चल रही है और कंपनी लोग भी इसका अमल कर रही है और हमें उम्मीद है, अब तो शुरुआत ही इसका हुआ है, आने वाला समय ये पूर्ण रूपेण जो उद्योग लगी है, औद्योगिक घराने के जो हमारे ओनर्स लोग हैं, उन लोग भी इसका शत प्रतिशत पालन करते हुए क्षेत्र के सेवेंटी फाइव परसेंट बेरोजगार लोगों को रोजगार देने का उन लोग सुनिश्चित नियम को कर रहे हैं।
चलिए, जो नहीं करेंगे, कोई और मुद्दा जो आपको लगता है कि पूछा जाना चाहिए, इसलिए कभी कट जाएगा, बता दीजिए। कोई सवाल ऐसा है जो हमसे छूट रहा है इसलिए कि तो पूछ लेंगे।
नहीं, एक महत्वपूर्ण विषय है अभिजीत कंपनी।
हाँ, चालू कराने को लेकर। ठीक है।
हाँ।